हम लोग जब चार जून के नतीजे चल रहे थे, मैं तो अपने काम में कुछ व्यस्तर था, बाद में फॉन्फी नहराज चुरूओ गए, तो मैंने किसी को पूछा यार ये तो ठीक है आकड़े मागड़े तो, मुझे ये बताओ कि EVM जिन्दा है कि मर गया? क्योंकि ये लोग ताइ करके बैठे थे, कि भारत के लोगतंत्र और लोगतंत्र की प्रक्रियार के प्रदी विश्वासी लोगों का उड़ जाए, और लगातार EVM को गालिज देना, और मुझे तो लगता था कि साथ इस बार, वो EVM की अर्थी निक्या जुलूस नेका लेंग आते आते हैं, उनको ताले लग गए, EVM ने उनको चुप कर दिया, ये ताकत है भारत के लोगतंत्र की, ये ताकत है भारत की निस्पत्ता की, ये भारत की ताकत है भारत के चुनावी तंत्र की, चुनावायों की, और मैं मानता हूँ कि ये, आशा करता हूँ की, पांच साल तो अब EVM साइद मुझे नहीं सुनाईजेगा लेकिन जब 29 में हम जाएंगे तो फिर से साइद EVM को लेकर करके नाजने की चुरुआत करीगे लेकिन के सुतरे के सब्बाव बहुत काव बहुत है अब देखिए चुनाओ के समय मैंने पहली बार देगा शायद हर तीसरे दिन इलेक्शन कमिशन के काम में रुकावाट आए इसके लिए सुप्रीम कोड के दरवाजे खट-खट आए गए पार्टी पार्टी के अप्लिकेशन और एकी टोली थी और लोग तंतर के प्रतिक दिन का भरो भार अभिस्वास हैसे लोग सुप्रीम कोड का उप्योग करते हुए कैसे रुकावट डाले इसका अंदिरंतर प्रयास करते रहे और चुनाव आयोग की ताकत का एक बड़ा हिस्सा अधालतों में इस पीक अबर्स में चुनाव के पीक अबर्स में यहने कितनी निराशा लेकर के यह लोग मैदान में आये थे कि उन्होंने पूरा हमला उसी इंस्टिटूट पे लगा दो ताकि चुनाव के कोई भी परणाम आये हम दुनिया के सामने भारत को भी बद्दाम कर लें यह शडियंतर का हिस्सा था दोस्तों और कभी भी देश उनको माप नहीं करेगा साथियों इंडी गड़बंदन वाले जब यह भी इनका विरोथ करते हैं तो मैं सिर्फ एक चुनाव के रूप में नहीं देख रहा हूँ मैं मानता हूँ है लोग मन से पिछली शताब्दी के सोच वाले लोग है वे टेकनोलोजी को हम महत्व न समते हैं तेकनोलोजी स्विकार करने को त्यार है और यह सिर्फ एबीम में दिखाई दिया ऐसा ने यूपी आई में दिखाया जब हमने कहा हाँ कि हिंदुस्तान के ल एंक आधार के प्ददी से आगे बढ़ना के आप कैसे मद्द कर सकते हैं उस आधार को रोकने के लिए सुप्रीम कॉट में बार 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 जाकर के परसानियों पता कि यानि मुझत तह Mindy के विरोधी आधुनिक्ता के विरोधी टेकनालोजिय के विरोधी इंडी है कि विश्वम है भारत के लोगतंत्र की ताकत को कम आकने का प्रयास। कितने एक्स्टी मैं दुनिया में धोल पिट रहा हूं किम मदर अब ईमिकरीश है और ये दुनिया मेंगा करें कि बता भारत के नागरीकों को चुनाव प्रक्रिया के प्रति अविस्वात पदा कड़े का जो उनका सडियंत्र है मैं मानता हूं कि अब दुनिया भी भारत के लोकतंत्री की विविदता विशालता व्यापकता गहनता इन सब को भी जानने समझने के लिए आकरशित होगी ऐसे ही इस चुनाव के नतीजे में देख रहा हूं साथियों जब दोजार एक तारीकों मत्दान पूरा हुआ है और चार तारीकों काउंटि इस बीच की चीज़ों को आप देखिए योजना बत तरीके से देश को हिंसा की आग में जोकने का भाशा बयान दिये जा लिए यहां इखटे होना यहां पहुँचना यहां करना कुछ लोग इस चीज़ को गंबीर नहीं लेते हैं लेकिन यह बहुत गंबीर है आप भारत के लोकतंत्र को पहले उसकी ववस्ता को अनाधर करते हो अब परिणाम आने से पहले एक ऐसा माहोल बना दो कि बस आग लगा देंगे हर प्रकार जिन शब्दों का अर्थ यही निकलता है कि उन्होंने देश को उस दिशा में ले जाने का प्रयास किया था लगातार देश को घुमरा करने का प्रयास किया गया है देश के लोकों को बाटने का प्रयास किया हरे चुनावे के ऐसा लोकोत सब होता है कि जादा से जादा लोकों को हम जोड़े तोडने के लिए नहीं होता है लेकिन हर प्रकार से कोशिज यही की गया साथियों मैं मानता हूँ कि 2024 के लोकसभा के चुनाओ के जो नतीज़ है हर परामिटर से देखेंगे दुनिया यह मानती है और मानेगी कि यह एंडिये का महा विजय है और आपने देखा दो दिन कैसा चला जैसे हम तो हार चुके गए सब्सक्राइब यही दिख्टा था क्योंकि उनको अपने कार करताओं का मोरल हाई करने के लिए ऐसे कालपनी परेव यह करने पड़ रहे हैं और साथियों गढ़वन्दन के इतिहास में अगर आपड़ों के हिसाब से देखें तो यह सबसे मजबुत गढ़वन्दन की सरकार है जादी आपड़ों को आमों वीडियो टी भल लगिला तेबे आमों चैनेल को लाइक, शेर और सबस्क्रेब करेबा कुछ जमा भी बुलनतु नहीं